लालची व्यापारी। एक समय की बात है, एक गाँव में दो व्यापारी रहते थे। वह दोनों गांव-गांव जाकर अपने बर्तन बेचते थे। उन दोनों में से एक व्यापारी ईमानदार और दूसरा लालची था। लालची व्यापारी सोचता,
जब कोई चीज़ बेचूं तो उसे ज़्यादा पैसों में बेचूं और जब कोई खरीदूं तो कम दाम में मिल जाए तो बेहतर है, ज़्यादा फ़ायदा होगा।
एक बार वह दोनों एक गाँव में अपना व्यापार करने जाते हैं। अलग अलग रास्ते लेकर वह घर घर जाकर सामान बेचने लगते हैं। लालची व्यापारी एक गली में आता है और आवाज़ लगाता है।
बर्तन ले लो बर्तन, नए बर्तन ले लो नए बर्तन, पुराने बर्तन के बदले नए बर्तन ले लो बर्तन।
पास में ही एक झोपड़ी में दादी अम्मा अपनी पोती के साथ रहती थी। व्यापारी की आवाज़ लड़की सुनती है और दादी से कहती है,
दादी दादी कुछ नया बर्तन लेते हैं, मेरे लिए कुछ तो खरीद लो ना।
दादी कहती है, बेटा हम गरीब हैं, इतने पैसे नहीं है कि कुछ खरीद ले। लड़की घर में यहाँ वहाँ ढूंढती है और
है ना हमारे पास एक पुरानी थाली है, हम उसे देकर नई थाली ले लेंगे।
अच्छा ठीक है। दादी अम्मा थाली लेकर घर के बाहर आती है। दादी व्यापारी को रोक लेती है और थाली बताती है। दादी,
इस थाली के बदले इस बच्ची को कुछ बर्तन दे दो।
व्यापारी थाली हाथ में लेकर देखता है और क्या समझ जाता है कि वह सोने की थाली है, पर उसका लालची स्वभाव का क्या, वह उन गरीबों को कुछ देना नहीं चाहता। वह कहता है,
ये तो बहुत पुरानी है, इसका कोई मोल नहीं।
यह कहते ही उस थाली को ज़मीन पे पटक देता है और वहाँ से चला जाता है और खुद को बात करते हुए कहता है,
थोड़ी देर में वापस आऊँगा और थाली के बदले एखादा बर्तन देकर सोने की थाली उड़ा ले जाऊँगा।
थोड़ी देर बाद ईमानदार व्यापारी उसी गली में आता है और आवाज़ लगाता है।
बर्तन ले लो, पुराने बर्तन के बदले नए बर्तन ले लो, नए बर्तन।
छोटी लड़की फिर दादी से कहती है,
दादी इसे पूछो ना, ये कुछ तो दे देगा।
दादी निराश होकर कहती है, बेटा उस व्यापारी ने थाली फेंक दी, उसका कोई मोल नहीं है।
लड़की नहीं मानती और व्यापारी को वह थाली दिखाकर कुछ देने को कहती है। लड़की कहती,
इस थाली के बदले कुछ मिलेगा?
व्यापारी देखता है, विचार में पड़ता है और फिर कहता है,
मैं इसका मोल नहीं चुका पाऊँगा माँ जी।
दादी माँ कहती है, क्यों?
यह सोने की थाली है।
यह सोने की थाली है? तो यह थाली बाजार में ले ले जाकर बेचो और जिससे जो भी मिलेगा वो कल मुझे लौटा देना। मैं तुम पर विश्वास करती हूँ।
मैं इस थाली के बस आज का ही जो व्यापार हुआ है उसका धन मैं आपको दे देता हूँ।
व्यापारी थोड़ा सा जो भी हुआ वो धन, आज का व्यापार का पूरा धन दादी को देता है और वहाँ से चला जाता है। थोड़ी देर बाद वह लालची व्यापारी वहाँ आकर आवाज़ देता है,
ए लड़की, ला वो थाली दे, उसके बदले में तुझे एक आधा बर्तन दे दूँगा।
हमें नहीं चाहिए, दादी कहती है।
क्यों?
हमने वो बेच दी। एक ईमानदार व्यापारी ने उसका मोल चुकाया है। गरीब निर्धन को लूटते हुए शर्म नहीं आती?
व्यापारी के ही लालच का यह फल था। उसे शर्मिंदा होकर वहाँ से जाना पड़ा और दूसरा व्यापारी अपने बर्तन बेचने में सफल हो जाता है। तो बच्चों, हमें क्या सीख मिलती है? हमें सच्चाई के मार्ग पर चलना चाहिए, लालच से दूर रहना चाहिए। धन्यवाद।